तो दोस्तों, और एक स्वर्ग में आ चुके हैं भारत के। आप हमारे सामने देख सकते हैं पहाड़ है और बीच में धुंध छाई हुई है। ऐसा ही नज़ारा चारों ओर है। अभी हम आपको वीडियो दिखाने वाले हैं। तो बिल्कुल आनंद ही आनंद है जीवन में। लोग मुझसे पूछते हैं कि आप भारत की यात्रा साइकिल से क्यों? अगर शॉर्ट में आंसर देना चाहूँ तो मैं चार दीवारी में कैद नहीं रहना चाहता। मुझे आज़ादी पसंद है और इस प्रकार का जो स्वर्ग है अलग अलग हमारे भारत में, उसका आनंद लेना चाहता हूँ। तो हम ही अब हम, अभी हम हाथीद्रा में है, जो कि गुजरात का ही एक प्रमुख स्थान है। कहते हैं कि यह महादेव का बहुत ही प्राचीन मंदिर है गंगे महादेव महादेव का। और उसके साथ साथ ही आप देख सकते हैं चारों ओर पहाड़ी पहाड़ है और बहुत ही आनंद देने वाला यह पल है। और हमारी भारत यात्रा में हम कह सकते हैं कि ऐसे हज़ारों पड़ाव से अभी तक हम गुजरे हैं। उनमें से और एक महत्वपूर्ण पड़ाव आ, बहुत ही आनंद बहुत ही मज़ा आ रहा है यार। क्या कहेंगे ऐसा लगता है कि ज़िंदगी पूरी ऐसे ही गुजार दे पहाड़ों के बीच में। और आपको पहले अच्छे से हम नज़ारा दिखाते हैं ठीक है? फिर आप सोचें ना देखिए ये इस ओर पहाड़ है इस ओर धुंध है पहाड़ों के बीच में उसके बाद फिर ये पहाड़ है उसके बाद इसके पीछे पहाड़ है और फिर धुंध है फिर ऐसे ही पहाड़ है चारों ओर और आनंद ही आनंद है और हम कह सकते हैं एक स्वर्ग में है और बहुत ही मज़ा आ रहा है और ऐसे ही हमारी भारत यात्रा निरंतर चालू है। लगभग आज 410 दिन हो चुके हैं और लगभग हम गुजरात पूरा कवर कर चुके हैं। अभी हम जाने वाले हैं राजस्थान की ओर। तो कह सकते हैं कि गुजरात हमने लगभग लगभग पूरा कवर किया, पूरी यात्राएँ की, बहुत ही आनंद उठाया। और अब अंतिम क्षण का भी आनंद हम लेना चाहते हैं, ऐसा कोई पल नहीं छोड़ना चाहते जिसमें हम आनंद ना लें। तो इस कारण से हमें जब पता चला कि हाथीद्रा में भी बहुत ही पर्यटक प्राकृतिक तौर पर आपको बहुत ही सुंदर दृश्य देखने को मिलेंगे, बहुत ही आनंद आएगा। ऊपर से महादेव जी का बहुत ही प्राचीन मंदिर है, हर गंगे महादेव का।